प्राइबरेली जिल्षत के लाल गंज पत्वाली च्हेथ के बढ़ताई मोहले में उस वक्त हड़कम मजगया जब संदिक्ट परिस्तितिओं में युप्ति कर्षब पड़ा हुआ मिला आपको बताते शरीवार को लाल गंस कोटवाली छेत के बढ़ताई मोलने में अपने पती इस्तियाक के साथ रह रहे रही पिंकी करशा कंदिक परिस्तितियों में घर में पड़ा दे पड़ा उसी उन्हें मामले की सूचना डायल 112 पुलिस को दी सूचना पर फोची पुलिस ने शब को कपचे में ले लिया और फूसता शुरू की तो पता चला मिर्टका अपने पती वह एक मासुम बच्ची के साथ रहती थी पती पती में आए दिन विवाद होता रहता था ता वर लात भी दोनों की पीच जगड़ा हुआ है सुबा पत्नी का शब घर के बाहर पड़ा हुआ मिला वही पती अपनी बच्ची को लेकर गाया मिला फिलाल पुलिस ने मामले की जान शुरू कर दी है मिलते का के शरीर पर चोट के निशान मिले हैं और मोगे से उसकी तूटी चूड़ियों के टुकड़े मिले हैं फिलाल पुलिस ने पती की इस्तलाश शुरू कर दी है रात अवाद दिया और हम लोग चत पर रिके थे ते बस हम लोग देखने के लिए आएं जुह फिस दोको पता दिया जाएगा आप लोग आ जाएए इस महिला के कितने वच्चे थे जिस महिला के एक लड़की छीच्छे साल की अच्छा और अभी कै ब्रगने टू कें थि प्रण पती कहा है थे पती इंको नहीं मालूश है अँछ निकल गया और इस भोग गया है पती का कहना इस्तियाग बोला श्रापर सुजना मिलेती कि इस् और मैं मौके पर मौजूद हूँ, मौके पर आके देखा तो यहां महला की वारिम बताया लोगोंने, यह छत पर लेटी थी, और महला को रात में खारी पड़ता था, और इसके पती से को जगड़ा हुआ है रात में, और डेड़ बोडी जब यहां पड़ी है नीचे, वहां प गिरने की, और मौले बाला में बताया कि जगड़ा उता रहता था, मौके पर फॉर्ण से क्टीम आ गई है, जांच की जा रही है, तहरीर मौले के लोगों उन्हें दी है, इस पर विद्यकारवाई की जा रही है, सर पती, पती क्या है, पती इसका जो है, सुबह मौके से, अ पन की काम तो नगर गया, ब्रीफ, ब्रीफ, ब्रीफ,